हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। जैसा कि कई बच्चों की डिमांड आई थी कि मैम आप वीडियोस प्रोवाइड करवाएं, आपकी वीडियो बहुत हेल्पफुल होती है, के लिए वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें हम programme 5th semester के जो स्टूडेंट है जिनके पास डिसिप्लिन में economics development and policy in India का फर्स्ट पार्ट है, इसी के exam question and important question के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाले है क्योंकि इसके अंदर मैं आपको सिर्फ क्वेश्चंस नहीं बताऊंगी, इसके अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको इन क्वेश्चन के आंसर में आपको लिखना क्या है और आपको इनका आंसर का रिप्लाई किस टाइप से करना है और आपका पैटर्न कैसा रहेगा पेपर में, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताने वाली हूँ। तो इस वीडियो के एंड तक बने रहिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और जो बच्चा इस वीडियो को स्किप करेगा वो उनका ही लॉस होगा क्योंकि इसके अंदर मैं आपको एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियरफाई करके बताने वाली हूँ। तो आइए अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन इसमें फर्स्ट है कि अविकसित अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या है, क्या भारत अविकसित और विकासशील अर्थव्यवस्था के रूप में जाना जाएगा? तो अब आपको इसमें बताना है कि जो भारत है उसको हम अर्थ अविकसित अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। अब आप जानेंगे कि अविकसित अर्थव्यवस्था आखिर होती क्या है। आपको मैंने वैसे कई वीडियोस में बहुत बार बता रखा है कि विकासशील अर्थव्यवस्था और विकसित अर्थव्यवस्था होती क्या है। विकासशील अर्थव्यवस्था तो वही होती है जिसका मतलब क्या होता है कि जो अभी हमारा जो देश है वो क्या हो रहा है, विकास कर रहा है। जो जैसे जैसे हमारा जो भारत देश है वो कैसा है, वो विकासशील देश है। अब विकासशील और अविकसित अर्थव्यवस्था में आप कंफ्यूज मत होना। विकसित, विकासशील और जो अविकसित जो अर्थव्यवस्था होती है वो वैसी अर्थव्यवस्था होती है जो क्या कर रही होती है, अभी प्रोग्रेस पे होती है, जो विकास कर रही होती है, उन्हीं को हमने अविकसित भी कह दिया क्योंकि वो पूरी तरह से क्या नहीं, वो अभी डेवलप्ड नहीं है, वो पूरी तरह से विकसित नहीं है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, अविकसित या विकासशील। और जो हमारा जैसे अमेरिका हो गया, ये सब कैसे देश हैं, ये सब देश होते हैं जो विकसित होते हैं, इन्होंने अपने एक तरीके से पूरी विका, विकास की प्रक्रिया को पूरा कर चुका होता है। इनके देश में आय, मतलब जो प्रति व्यक्ति आय होती है वो अच्छी होती है, मतलब हर एक एंगल से क्या होना, बेस्ट होना, तो उसी को हम विकसित अर्थव्यवस्था कहते हैं। और जैसे हमारा जो देश है वो अभी विकास कर रहा है तो इस वजह से हम इसको विकासशील देश कहते हैं। तो अब आपको समझ चुके होंगे कि अविकसित अर्थव्यवस्था और विकासशील अर्थव्यवस्था आखिर है क्या। अब हम जानेंगे कि जो अविकसित अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषता है। अब विशेषता से आप क्या समझते हैं? विशेषताएं ज़रूरी नहीं होती कि जो आपकी वो हो, मतलब पॉजिटिव वे में हो, विशेषताएं जो होती है वो नेगेटिव वे में भी हो सकती है। तो मैं आपको इसके अंदर ये ना पॉइंट्स बताती हूँ कि कैसी कैसी आपकी विशेषताएं होती हैं अविकसित अर्थव्यवस्था की। तो जो इसकी अर्थ अविकसित अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषताएं ये हम कह सकते हैं कि इसमें क्या होता है, पिछड़ापन होता है। क्योंकि आप देखते हैं हम अविकसित किस लिए हैं, हम जो विकासशील अभी तक विकसित देश नहीं बन पाया तो वो किस वजह से, क्योंकि हमारे देश में पिछड़ापन पाया जाता है, कम दक्षता होती है, जो प्रति व्यक्ति आय होती है वो अच्छी नहीं होती है, वो इक्वल नहीं होती है लोगों में।
जो गतिशीलता में कमी होती है, कम कौशल होता है, तकनीकें जो होती हैं वो इतनी प्रभावी नहीं होती, जो तकनीकें होती हैं हमारे देश में वो इतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होती कंपेरिजन टू जो विकसित देश होते हैं। अब जैसे अमेरिका की आप टेक्नोलॉजी देख लीजिए और अपने देश की, तो हर एक चीज़ में कुछ ना किसी चीज़ में हमारा जो देश होता है वो पीछे होता है, पिछड़ापन होता है। इस वजह से जो हमारा जो देश है वो कैसा है, विकासशील अर्थव्यवस्था वाला देश है। मैं आपको एक भारत का एग्जाम्पल दे के बता रही हूँ। ऐसे बहुत से देश हैं जो कैसे हैं, जो विकासशील देश हैं। और जैसे इसमें पूंजी की कमी होती है, जनसंख्या का ज़्यादा तनाव होता है, तो ये सब कैसे देश हैं, इनकी विशेषता है अविकसित अर्थव्यवस्था की। अगर इसके अंदर आपसे ये पूछता है कि मुख्य विशेषताएं क्या क्या हैं, तो आप जितने भी मैंने आपको पॉइंट बताया वो आप पॉइंट पेपर में लिख सकते हैं। ये पेपर में आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। और जैसे कि इसमें एक क्वेश्चन ये भी कहा है, इसमें सेकंड क्वेश्चन आपको ये भी पूछ लिया इसने कि क्या भारत को अविकसित या विकासशील अर्थव्यवस्था के रूप में जाना जाएगा, तो हाँ, आप इसके अंदर इस टाइप से हाँ करके और इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर देना। जो जो मैंने आपको बताई हैं चीज़ें, उनको आप अपने वे में भी कुछ लिखेंगे तो आपका ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा। आपको ज़्यादा इसमें ये वैसे ऐसे सब्जेक्ट है ना जो आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये आप अपने थोड़ा सा अपने माइंड से सोचेंगे तो भी आपको इसका आंसर अच्छे से मिल सकता है। तो इसलिए आप अपने माइंड को ज़रा अच्छे से करके पेपर में जाना, जिससे कि आपको पेपर में कैसा भी क्वेश्चन आए तो आप ये नहीं कि उसे स्किप करके आ जाएँ, आप उसमें कुछ ना कुछ ज़रूर लिखना, जिससे कि आपको पेपर में पॉइंट नंबर मिल जाते हैं। और कभी भी है ना, अगर इस टाइप से कुछ क्वेश्चन पूछ लेता है, विशेषताएं क्या है या इसके कारण क्या है, उपाय क्या है, इनको आप पॉइंट्स लिख के इसके एक हेड पॉइंट लिख के और उसमें अच्छे से एक्सप्लेन करना, जिससे कि आपको ना अच्छे पॉइंट मार्क्स गेन करने में आपकी हेल्प करते हैं। क्योंकि टीचर्स को है ना जो पॉइंट वाइज आंसर्स होते हैं वो ज़्यादा वो इफेक्टिव लगते हैं और टीचर्स को अच्छे से पढ़ भी पाता है और टीचर एक एक पॉइंट चेक करेगा। मान लो आपने लिखा पिछड़ापन होता है, कम दक्षता होती है, ये ये लिख के आपने इसके अंदर अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, तो ये टीचर को ज़्यादा इफेक्टिव लगता है और जिससे कि टीचर अच्छे से अच्छे मार्क्स देने की कोशिश भी करता है इसके अंदर। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन सेकंड आपका, भारत में जनसंख्या की तेज़ी से बढ़ने के मुख्य कारण क्या है। अब इसमें कारण पूछे कि पहला क्वेश्चन तो आपका यही है कि जनसंख्या जो है वो तेज़ी से उसके बढ़ने के मुख्य कारण क्या है, और दूसरा इसमें क्वेश्चन पूछा है कि जो जनसंख्या की जो वृद्धि हो रही है उसको नियंत्रण करने के लिए सरकार ने क्या उपाय किए हैं। अब आपको इसका एक तो कारण बताना और फिर उसके उपाय भी बताना है कि सरकार ने आखिर में क्या क्या उपाय कर रखे हैं जनसंख्या को नियंत्रण करने के लिए। पहले तो आप लिखेंगे जनसंख्या में, मतलब जो भी भारत में जनसंख्या की जो स्थिति है उसके बारे में आप लिख देंगे, फिर आप लिखेंगे इसके मुख्य कारण, जनसंख्या के मुख्य कारण। अब इसमें आप क्या करेंगे, पॉइंट वाइज इसके आंसर देंगे। जैसे कि आपको मैं बताती हूँ इसके मुख्य कारण क्या क्या हो सकते हैं जनसंख्या के बढ़ने के। जैसे जो अशिक्षा, अशिक्षित व्यक्ति होता है उसके कारण भी जो जनसंख्या वो वृद्धि होती है। जो बाल विवाह होते हैं, बचपन में जो बच्चों का विवाह कर दिया जाता है उसके कारण भी। अब आपने देखा होगा कि जो सरकार है उसने, उन्होंने लड़कियों की जो उम्र थी पहले अट्ठारह वर्ष कर दी थी, फिर अट्ठारह वर्ष के बाद भी बढ़ाकर उन्होंने क्या करी, इक्कीस वर्ष कर दिया, जिससे कि क्या है कि वो मतलब कम उम्र में जल्दी से जल्दी शादी ना हो, मतलब विवाह एक सही टाइम पे हो, जिससे कि क्या है जनसंख्या में भी एक तरीके से रोकथाम लगती है। और अशिक्षित होना या प्रवास के कारण भी होता है। जैसे प्रवास क्या होता है, जैसे हमारे जो ये बांग्ला, ये बांग्लादेश साइड है या आप इस साइड से देख लेना, आप जो त्रिपुरा, इन सब में क्या होता है, एक तो ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या एक तरह प्रवास कर रहे होते हैं। जो प्रवासी लोग होते हैं वो क्या होता है, हमारे देश में आते हैं, तो इसके कारण भी जनसंख्या में वृद्धि होती है। तो ऐसे बहुत से कारण हैं। अब इसके उपाय जो सरकार ने दिए इनके बारे में अगर मैं आपको डिस्कस करूँ तो उपाय भी ऐसे बहुत सारे हैं, जैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा का प्रसार करेंगे, जो जो आपके कारण है उसी को आप उपाय बना के लिख दें। जैसे उसमें अशिक्षा थी, अशिक्षित व्यक्तियों के कारण जनसंख्या में वृद्धि होती थी, तो आप, आप क्या करेंगे ना, शिक्षा में इसका अपोजिट कर दें कि शिक्षा का ज़्यादा से ज़्यादा प्रसार करके हम जनसंख्या में वो कर सकते हैं, कमी ला सकते हैं। या फिर हम परिवार नियोजन की जो कार्यक्रम चलते हैं उनको बढ़ावा देकर वो कर सकते हैं, विवाह की आयु में वृद्धि करके, जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल बता भी दिया। ऐसी या संतान की या जनसंख्या शिक्षा कार्यक्रम में वृद्धि करके, जो जनसंख्या के बारे में लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा प्रदान करके कि हाँ जनसंख्या एक परिवार के लिए एक तरीके से जितना वो हो सके परिवार नियोजन करा किया जा सके, उसके बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोग लोगों में क्या कर सके, एक तरीके से जागरूकता फैलाई जा सके, उस कारण से भी क्या हो सकता है, जनसंख्या में वृद्धि की वो को रोका जा सकता है, नियंत्रित किया जा सकता है। तो आप इसके अंदर इतने सारे कारण लिख सकते हैं। मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, आप इन पॉइंट्स को अपनी कॉपी में लिख लें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। जैसे मैंने आपको एक सबटाइटल बताया कि शिक्षा का प्रसार करना, अब शिक्षा का प्रसार करना में आप उसको एक्सप्लेन करके पेपर में लिखेंगे तो वो ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो इसमें क्या है कि भारत में जो नई आर्थिक नीति आई थी वो आपकी कब आई थी? नई आर्थिक नीति 1991 में आई थी। कब आई थी? 1991 में। इससे पहले आपकी एक तरह से जो आर्थिक नीति 1956 से जो चल रही थी वो थी। तो उस इसमें क्या हुआ था नई आर्थिक नीति में? जैसे कि आपको पता ही, अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो नई आर्थिक नीति के अंतर्गत क्या हुआ था? उदारीकरण, निजीकरण और क्या किया गया था? वैश्वीकरण आया था। अब उदारीकरण में क्या किया था कि जो उदारीकरण था उसमें आपको किया गया था ना कि ज़्यादा से ज़्यादा जो लाइसेंस लगाए गए थे, जो सरकार लाइसेंस लगाती थी, उसके कारण क्या होता था, जो अब नई आर्थिक नीति लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी थी? अगर आपने इस चैप्टर को अच्छे से ब्रीफली पढ़ा होगा तो आप इसका आंसर आराम से दे सकते हैं। जैसे कि अब नई आर्थिक नीति लाने की क्यों ज़रूरत पड़ी थी? क्योंकि जो पुरानी जो आर्थिक नीति थी उसके कारण क्या हो रहा था, देश का नुकसान हो रहा था। अब उदारीकरण में क्या किया गया था? उदारीकरण में लाइसेंस को कम कर दिया गया था। अब लाइसेंस को कम कर दिया गया था मतलब क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा अब प्राइवेटाइजेशन भी कर दिया गया था, निजीकरण के थ्रू ज़्यादा से ज़्यादा जो निजी कंपनियाँ हैं वो इन्वॉल्वमेंट दिखा सकती थी। और पहले क्या होता था ना कि बहुत सी चीज़ों पर क्या करता बाउंडेशन लगा लगा रखी थी सरकार ने। ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर रखा था सरकार ने, लाइसेंस के थ्रू ही हम कोई भी उद्योग करेंगे तो खोल सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं। अब क्या होता है कि किसी किसी चीज़ों पे लाइसेंस होता है, जैसे कि आपकी जो ये बम बनाने के होते हैं प्रोडक्ट, इनको लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है, या इन सब चीज़ों में लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है। बट अब आप अगर कोई अगर आप अपने एक बिजनेस खोलना चाहें तो वो आसानी से खोल सकते हैं। अब आपको एक मान लो, जैसे आप मान लीजिए कि आप एक स्टेशनरी की शॉप खोलना चाहते हैं, चाहे वो आपकी एक वो राशन की दुकान खोलना चाहता है, तो इन सबको खोलने के लिए आपको सरकार के लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती थी पहले। पर जब हमारी जो 1991 के पहले जब नई आर्थिक नीति नहीं आई थी तो उस टाइम इन सबसे छोटे छोटे प्रोडक्ट के ऊपर भी हमें सरकार से लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती थी। तो इस कारण से जब उदारीकरण, जब ये 1991 की जब नई आर्थिक नीति आई तो उसके अंदर जो उदारीकरण आया था, तो उदारीकरण इसी चीज़ में किया गया था कि लाइसेंस को कम कर दिया गया था। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जैसे पेट्रोल का हो गया, इन सब कामों के लिए हमें लाइसेंस की ज़रूरत पड़ सकती है, बट जो छोटे मोटे हमारे जो उद्योग होते हैं उन सब चीज़ों के लिए हमें लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती। और निजीकरण के उसमें भी यही हुआ था कि प्राइवेटाइजेशन कर दिया था। मतलब प्राइवेटाइजेशन का मतलब ही होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट कंपनियों को एक तरीके से अवसर देना। अब आप जानते हैं कि जो प्राइवेट काम होता है, अगर हम देखते हैं, आपने सुन रखा होगा कि जो सरकारी काम होता है वो बहुत धीरे धीरे होता है और बहुत मतलब कोई ढंग से काम नहीं होता, क्योंकि ऐसा माना गया रियल में भी ऐसा ही होता है, क्योंकि जो सरका, सरकारी कर्मचारी होते हैं वो इतने अच्छे से काम नहीं करते, परंतु जो उसकी जगह जो प्राइवेट के जो कंपनी के जो वर्कर्स होते हैं वो ज़्यादा अच्छे से काम करते हैं। क्योंकि जो प्राइवेट कंपनियाँ होती हैं उनको क्या करना होता है, उनके जो मालिक होता है वो उनको पैसे देता है, तो उसके बदले वो उनको अच्छे से और काम करने के लिए क्या बोलता है, बोलता है। तो इस कारण से जो प्राइवेट कंपनियों में जो काम होते हैं वो ज़्यादा अच्छे से होते हैं कंपेरिजन टू जो गवर्नमेंट कंपनियाँ होती हैं। तो यही चीज़ कही गई थी। और ऐसी वैश्वीकरण था, वैश्वीकरण के अंदर तो बहुत ज़्यादा अच्छे से वो ग्लोबलाइजेशन कर दिया था, जिसमें मतलब ग्लोबलाइजेशन का मतलब, वैश्वीकरण का मतलब यही है कि विश्व के साथ हमारा क्या करना है, एक तरह से परस्पर संबंध होना। जो आयात निर्यात पे मतलब पहले क्या होता था, प्रति प्रतिबंध होते थे, आयात हम बहुत मुश्किल से करते थे, निर्यात भी हम कम करते थे, तो उसके कारण क्या होता था, पूंजी में कमी हो गई थी हमारे अंदर, हमारे देश के अंदर विदेशी पूंजी में कमी हो गई थी। पर जब हमारे देश में विदेशी विदेशी जो पूंजी होती है उसमें कमी होती है तो हमारी जो अर्थव्यवस्था होती है वो कैसी होती है, पिछड़ी हुई होती है। परंतु जैसे ही हमने आयात निर्यात को वैश्वीकरण के थ्रू खोला तो उसी टाइम पर क्या होने लग गया था, हमारे देश में विदेशी पूंजी बढ़ गई, जिसके कारण जो हमारी अर्थव्यवस्था थी वो भी हमारी एक तरीके से पटरी। और ऐसे ही आपको इसके अंदर ना भारतीय व्यवस्था में इसके प्रभाव की व्याख्या भी करनी है। तो प्रभाव इसके ऊपर क्या क्या पड़ा था, जब नई आर्थिक नीति आई तो उसके कारण आयात निर्यात में मतलब बढ़ोतरी हो गई थी। आयात निर्यात में बढ़ोतरी तो उसके कारण क्या हो गई थी, एक तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियां जो हमारे देश के अंदर क्या होने लगी थी, एग्जिस्ट करने लग गई थी। अब ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियाँ आएंगी तो ज़्यादा से ज़्यादा दुकानें खुलेंगी, दुकानें खुलेंगी तो दुकानों में प्रतिस्पर्धा भी होगी, तो बढ़ती प्रतिस्पर्धा हो गई। जब प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी लोगों के आखिर में जब दुकानें खुलती हैं, जब ज़्यादा से ज़्यादा हमारे हमारे देश के अंदर सामान होगा तो लोगों में क्या होगा, एक तरीके से उनकी मांगों में भी इफेक्ट होगा, उनकी जो मांग होगी वो भी बढ़ेगी, उनकी डिमांड मतलब ज़्यादा से ज़्यादा होगी। तो इस टाइप से हर एक स्ट्रक्चर पूरा क्या हो गया था, चेंज होने लग गए थे। तो उनके प्रभाव के बारे में आपको लिखना है। अब आप एक तरीके से समझ चुके होंगे कि आपको प्रभाव के अंदर क्या क्या लिखना है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। इससे पहले मैं आपको बोल लेती हूँ, अगर आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि ये वीडियो मैंने बहुत मेहनत से बनाई है और बहुत आपके लिए अच्छा बनाने के लिए मैंने इसके अंदर एक एक पॉइंट आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जिसके कारण बेशक ये लॉन्ग वीडियो बन जाएगी, बट आपको ये वीडियो अगर आप एक बार देख लेते हैं तो एक तरीके से आपकी जो पूरी बुक है उसका एक तरीके से समराइज हो जाएगी आपकी पूरी की पूरी बुक। तो इसलिए आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी नहीं लग रही है तो डिसलाइक भी आप कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर, घाटे के वित्त पोषण से आप क्या समझते हैं और भारतीय अर्थव्यवस्था के विशेष संदर्भ में इसके उद्देश्य, फायदे और नुकसान का विश्लेषण करना है। अब घाटे का वित्त पोषण मतलब घाटा कब होता है, एक सरकार को मान लो सरकार जो हमारा देश है उसको घाटा कब होगा, जब हमारे देश में जो एक तरीके से जो आय होगी वो कम होगी और जो व्यय होगा वो ज़्यादा होगा। मतलब जो, जो सरकारी जो व्यय होता है वो अधिक होने लग जाएगा और जो सरकारी जो आय होगी वो हमारी कम होगी। जब सरकारी व्यय ज़्यादा हो सरकारी आय से तो क्या होता है, ये हमारे घाटे की वो हो जाते हैं, घाटे की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तो इसी के बारे में आपको क्या क्या लिखना है, उद्देश्य लिखना है, फ़ायदे लिखना है, नुकसान लिखना है, तो आपको इसका विश्लेषण करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्वेश्चन फिफ्थ कि विकासशील अर्थव्यवस्था में विकास को बढ़ावा देने के भौतिक पूंजी के निर्माण की भूमिका क्या है, क्या है और भारत में भौतिक पूंजी निर्माण के सार को बढ़ाने में क्या समस्याएं हैं, इस संबंध में भारत सरकार द्वारा अपनाए गए उपायों पर चर्चा कीजिए। तो इनके बारे में आपको पॉइंट टू पॉइंट लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन सिक्स। अब आपने देखा होगा कि इसमें ना आपके ना क्वेश्चन है ना वैसे एट क्वेश्चन आते हैं। अब एट क्वेश्चन में से आपको पेपर में यूँ बोल सकते हैं एट आएंगे, टेन आएंगे, कुछ भी बोल सक, हो सकते हैं। अब एट क्वेश्चन में से कभी आपको फोर भी करने होते हैं या कभी कभी आपको फाइव भी करने होते हैं। कभी कभी हमारा जो क्वेश्चन का वो होता है ना क्वेश्चन क्वेश्चन के मार्क्स होते हैं वो कभी कभी आपका एक क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स का भी होता है और एक क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स का भी होता है। तो कभी भी अगर आप एग्जाम देने चाहते हैं तो कभी भी आप पहले ये कंफर्म किया करें कि जो आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको कितने करने हैं, इट मीन्स आपको फोर करने हैं या फाइव करने हैं या सिक्स करने हैं। क्योंकि कई बार बच्चे क्या करते हैं ना, यही चीज़ नोटिस नहीं करते और बच्चों को हैबिचुअल हैबिट हो जाती है कि हाँ हमें फोर ही करने होंगे, तो बच्चे फोर क्वेश्चन करके आ जाते हैं, बट, बट कभी कभी उसमें फाइव क्वेश्चन भी आपको करने हो जाते हैं। तो इस वजह से पहले आप नंबर ऑफ क्वेश्चन चेक कर लें कि आपके पेपर में आपको कितने क्वेश्चन करने हैं और उसके बाद ही आप क्वेश्चन को करें और कितने मार्क्स का एक क्वेश्चन आपको पड़ रहा है, जिसके कारण आपको पता चल जाए आपका वेटेज कितना है, नंबर ऑफ जो मार्क्स है आपके एक क्वेश्चन के मार्क्स के कितना वेटेज है, तो उस अकॉर्डिंग आप क्वेश्चन की लेंथ को भी बना के लिख सकेंगे और उसके अंदर पॉइंट्स भी उतने ही इंक्लूड भी करेंगे। तो अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन सिक्स में कि भारत में ग्रामीण बेरोजगारी की प्रकृति पर चर्चा कीजिए। ग्रामीण बेरोजगारी को कम करने के लिए भारत सरकार द्वारा गई नीतियों की समीक्षा, वो संक्षिप्त समीक्षा कीजिए। सॉरी इसमें मैं वो गई। तो इसमें आपको वही बताना है कि ग्रामीण बेरोजगारी, अब ये आपका एक चैप्टर है बेरोजगारी के ऊपर। अब बेरोजगारी क्या होती है, बेरोजगारी मतलब होता है जब लोगों के पास एक तरीके से काम धंधा नहीं होता, जो लोग रोजगार करना चाहते हैं परंतु उनको क्या नहीं होता, काम नहीं मिलता। अब जैसे हमारे देश में इस टाइम पे जो युवा वर्ग है वो ऐसे ही है, बेरोजगार है। क्यों है? जो मतलब जो हमारे जो बाईस से पच्चीस या अट्ठाईस साल के जो बच्चे हैं वो बेरोजगार हैं, क्योंकि उस टाइम पर बच्चों को काम नहीं मिला, बट उनको वो काम करने के इच्छुक भी हैं, तो वो क्या होती है, बेरोजगारी की स्थिति। ये नहीं होती कि मान लो कि अब छोटा एक बच्चा है वो काम नहीं कर रहा तो वो बेरोजगार है, वो बेरोजगार नहीं हुआ। जब हम एक तरीके से किसी काम को करने के इच्छुक होते हैं, हम रोजगार करने के इच्छुक हैं परंतु हमें वो काम नहीं मिल रहा, तो उसी स्थिति को हम क्या कहते हैं, बेरोजगारी। अब बेरोजगारी में अगर आपने चैप्टर पढ़ा हुआ तो बेरोजगारी आपकी बहुत टाइप से है। बेरोजगारी जैसे मान लो आपकी प्रचलन बेरोजगारी हो गई, खुली बेरोजगारी हो गई, मौसमी बेरोजगारी। अब मौसमी बेरोजगारी आप जानते हैं, जैसे गाँव में आप देखते होंगे कि गर्मी का मौसम आया तो किसानों ने एक खेत वो खेती करी, जो भी उस टाइम पे फसल होती है, और फिर कुछ टाइम बाद उसको काट के रख लिया। तो ये कुछ जो महीनों का जो अंतराल होता है ना, उस टाइम पे जो लोगों के पास ना कुछ रोजगार नहीं होता, जो किसान लोग होते हैं उनके पास कुछ रोजगार नहीं होता। तो वो कैसी टाइप की बेरोजगारी होती है, वो मौसमी बेरोजगारी होती है, क्योंकि मौसम की वजह से उनको क्या नहीं है, एक तरीके से उनके पास रोजगार नहीं है। प्रचलन बेरोजगारी होती है कि मान लो कि जहाँ पे चार बंदे काम करने की ज़रूरत है वहाँ पे आठ बंदे काम कर रहे हैं, तो जो चार बंदे हैं उनको क्या है, वो बेरोजगार है एक तरीके से, एक तरीके से वो प्रचलन बेरोजगारी हो जाती है। जैसे मान लो कि किसी काम को करने के लिए आपको सिर्फ एक ही पर्सन की ज़रूरत है, परंतु वहाँ पे दो लोग लगे हुए हैं, तो जो दूसरा जो पर्सन है, जो दूसरा जो पीपल है वो कैसा है, वो बेरोजगार है, वो प्रचलन बेरोजगारी कही कही जाएगी, मतलब छुपी हुई एक तरीके से। तो इसी टाइप से है। तो प्रचलन बेरोजगारी, खुली बेरोजगारी, ये सब आपने देख लिया कि क्या क्या होती है। अब इसी के बारे में आपको क्या लिखना था इसके अंदर कि ग्रामीण बेरोजगारी को कम करने के लिए भारत सरकार द्वारा लाई गई नीतियों के बारे में आपको बताना है कि सरकार क्या क्या कर सकती है जिसके कारण क्या हो, ग्रामीण जो बेरोजगारी है वो कम हो सके। अब ग्रामीण बेरोजगारी कभी कभी इसलिए भी होती है क्योंकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या होते हैं, खेत में लगे रहते हैं होते हैं। अपने परिवार में एक ही खेत में जहाँ पर दो व्यक्ति काम करने चाहिए वहीं पे चार व्यक्ति काम करते हैं। तो इसकी चीज़ों के बारे में मतलब उनको शिक्षा का प्रसार करके हम एक तरीके से बेरोजगारी को कम कर सकते हैं, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मतलब मोटिवेट करके। तो इस टाइप से आप बहुत से पॉइंट्स बना के आराम से इसमें लिख सकते हैं, इसलिए मैं आपको इसको एक्सप्लेन नहीं करी, बहुत ईजी क्वेश्चन है आपका ये। क्वेश्चन सेवन्थ आपका कि भारत के विशेष संदर्भ में मौद्रिक नीति, वैसे ये ना आपका एक तरीके से आपका जो सिक्स सेमेस्टर होगा ना आपका नेक्स्ट, उसमें आपका ये फर्स्ट चैप्टर ही होता है मौद्रिक नीति। अब मौद्रिक नीति आप जानते हैं कि आरबीआई के थ्रू वो बनाई जाती है। इसके अंदर यह वैसे आपका ये क्वेश्चन है नहीं, आप इसको कट कर सकते हैं क्योंकि पहले के पेपर के जो क्वेश्चन पेपर था उसमें से मैंने आपको ये लिया है, तो थोड़ा syllabus चेंज होता है तो उस वजह से ये क्वेश्चन आपका कट हो गया है। अब इस इस टाइप का क्वेश्चन आपके पेपर में एक ना एक ज़रूर पूछा जाता है और आपसे यूँ ज़रूर बोलेगा कि आप दो पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए, तीन पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। तो इस टाइप से ये क्वेश्चन हर एक पेपर का एक तरीके से वो होता है कि हर एक पेपर में लास्ट में ये क्वेश्चन ज़रूर होता है। तो ये इसमें से आपको मान लीजिए इसमें पूछे कि सतत विकास क्या होता है, तो सतत विकास आप जानते हैं, सतत विकास कैसी प्रक्रिया, ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है ना जिसमें हमें ना एक तरीके से वो कंफर्म कराते हैं, मतलब हमें ये करना होता है ना कि हम अपनी जो वर्तमान जो पीढ़ी है ना उनकी आवश्यकता तो पूरा करें ही करें, परंतु जो जो हमारी आने वाली जो भावी पीढ़ियाँ होती हैं उनकी आवश्यकताओं को भी ध्यान रखें। मतलब जैसे मान लीजिए हम विकास कर रहे हैं बट हम ऐसे विकास करने लग जाएँ जिससे कि जो हमारी संसाधन है वो उनकी कमी होने लग जाए, तो हमें इस तरीके से संसाधनों का प्रयोग करना होता है ना कि इस टाइम की जो प्रेजेंट टाइम की जो पीढ़ी है वो तो यूज़ करे ही करें, और जो हमारी जो आने वाली जो पीढ़ी है, जो भविष्य की जो पीढ़ी है वो भी उसका यूज़ कर सके। तो इसी कहते हैं हम सतत विकास। और ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण मुद्दा है और इससे एक एक नया क्वेश्चन ज़रूर आपसे पूछ भी सकता है, लॉन्ग में भी पूछ सकता है और शॉर्ट में भी पूछ सकता है। तो इसलिए आप, आप इसको अच्छे से प्रिपेयर करके ज़रूर जाना। ऐसे ही आपका है कि भारत में आय असमानता क्या है, भारत में व्यवसायिक संरचना और भारत में केंद्र राज्य वित्तीय संबंध के बारे में बताना। तो अब आपने देख लिया कि किस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं पेपर में और इसी टाइप से आपको करना भी होगा। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें। वैसे मैं ये बहुत दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि मैं प्रोवाइड नहीं करवा पा रही थी आप सबको। तो अब मैं शायद कंटिन्यू रहने की ज़रूर कोशिश करूँगी। थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।